Good morning student, next हमारे पास ट्रोफिक है component of a topological space component of a topological space की definition कहे कि component of a topological space X is a maximum connected subset कि component किसको कह रहे है जो आपके पास maximal connected subset होगा उसको क्या कह रहे है component that is a connected subset which is not properly contained in any connected subset of X कि आपके पास ये जो connected subset रहेगा आपका ये किसी भी properly subset X का कोई दूसरा properly connected subset हो उसके अंदर contain नहीं करेगा यानि क्या कह रहे है ये आपके पास क्या आजाई ये आपका क्या connected और ये आपके पास क्या है आपका subset X का तो कोई दूसरा भी आपका subset of X या प्रोपर B आपका subset of X आपके पास content नहे करे जो आप क्या A आपका content करे B में ये वाली possibility नहे हो तो नहे होगी तो A को आप क्या कहोगे maximal connected subset या फिर A को component of the topological space अब आपके पास example है जैसे discrete space का discrete space में connected कौन सा only singleton set तो आपके पास discrete में connected subset आपके पास क्या है empty set and singleton subset यही दो आएंगे वहाँ पे आपके तो जो आपका singleton set है यह आपका क्या होजएगा आपका component क्योंकि आपका maximal होजएगा इसके अलावा क्या है आपके पास 5 connected है 5 आपके singleton set में ही आपका क्या होगा set में होगा ठीक है तो यह तो किसी में contain नहीं हुआ न यह तो आपका क्या subset है आपके x का और इसके अंदर यह contain है तो आपका क्या कहोगे कि singleton set आपका क्या है component second क्या connected topology x has one and only one component namely the space itself कि आपके पास कोई connected topological space है उसके पास एक component होगा वो आपके पास क्या है रहेगा वो itself x क्योंकि x के अंदर तो कोई content ही नहीं होगा उसके बाद क्ये कह रहे है in discrete space में x आपके पास क्या रहेगा यह आपके पास क्या रहेगा component रहेगा क्यों क्यों क्योंकि आपको पता in discrete space में सिर्फ दो ही आपके क्या आएंगे, यानि वो आएंगे connected subset, आएंगे कौंचे 5 अए 5 आपके x में content करेगर x आपके क्या x का अपकर सब्सेट, यह connected है तो आपके पास क्या है यही आपका क्या component maximal क्या है आपका connected subset, तो maximal है तो यह आपका क्या होजेगा, component और या उसके बाद आपके पास गिवन है एक एक्जम्पल है एक्जम्पल में क्या गिवन है कि X आपके पास एक सेट है X आपके पास क्या ले लिया A, B, C आपके पास सेट है and J आपके पास टॉपलोजी है टोपलोजी में कौन से हैं, फाई, एकस, ए, सी, ए, बी, एंड, ए, सी, टोपलोजी में, फिर उसके बाद हम क्या कह रहे हैं, कि आपके पास क्या आए जाएंगे, कि आपके पास यूनियन, एकस आपके पास क्या है, सिंस, एकस आपके पास यूनियन है, टू डिस्ट्वाइंट ओपन सेट्स का, यानि एकस आपके पास क्या आजाएंगे, एकवल आजाएंगे, यूनियन ओपन सेट्स का, यूनियन ओपन सेट्स का, यूनियन है, तो इसका मतलब क्या है, एकस आपके पास क्या आजाएंगा, क्योंकि A, B आपके पास क्या है आप इसको Union of two Disjoint Union of two Disjoint Open Sets के उसमें नहीं लिख सकते क्योंकि आपके पास क्या गिवन आपके Topology में 5, X, A, C A, B, A, C तो आपके पास क्या है दो Sets का Union, ये आपके पास तो Singleton Set है, ठीक है क्योंकि आपको B होता है इसके अंदर तो उसके Union में लिख देती लेकिन अब B नहीं है तो आप इसके Union में नहीं लिख सकते तो आपके पास ये वाला जो हो गई है आपका क्या रहेगा, आपका Connected ठीक है, Connected है हम क्या रहे हैं लेकिन Is Not Properly Contained In Any Connected Subset of X कि आपके इसके बाद कोई दूसरा जो Connected Subset है जो Properly Contained है एक के अंदर, उस वाले Subset के अंदर Contain नहीं कर रहे हैं क्योंकि इससे बड़ा तो आपका कुंचा X ही है और X आपके पास क्या है Not Connected इसका मतलब क्या रह गया कि यही आपका क्या है सबसे बड़ा Connected Subset है आपके X का सबसे बड़ा Connected Subset of X हो गया तो इसका मतलब यह A भी आपके पास क्या है Component आप इसको क्या बोल दोगे Component या Maximal Connected Subset of R फिर दुबारे हम क्या ले रहे हैं एक C को दिखा रहे हैं C आपके पास क्या है Connected है Connected है C आपका किस किस में बिलों कर रहे है आपको पता है A C में और B C में एंड आपके X में होगा अब आपको पता है A C आपके पास क्या है A C आपके पास क्या है Note Connected क्यों? क्योंकि A C आप सेट लेके चलोगे यह union आजेगा to disjoint open sets का AOC का तो इसका मतलब यह not connected ठीक है तो AC not connected आ गया C इसमें नहीं है आपका यह फिर BC, BC आपके यहां पे open है ही नहीं ठीक है और BC को आपके इसका मतलब क्या है कि आपके union to disjoint open sets के BC में भी आपके contain नहीं होगा BC को आप कैसे लिख सकते हो आपके BOC वाले में ठीक है, X आपके पास वैसे यह X आपका तो इसका मतलब क्या है कि X आपका क्या है note connected, X आपको ओल्रेडी दिखा चुके है क्योंकि X आपके पास क्या हाजेगा, AB और EC का क्या हाजेगा, आपके पास है union तो इसका मतलब क्या है कि C आपके पास जो है, यह C आपका क्या है, maximal component, maximal connected set of X सबसे बड़ा है, ठीक है सबसे बड़ा है, AB के बाद यह वाले आपका यह कल चुके हैं, उसके बाद दुबारे फिर फदर बाहर कर रहे हैं उसके बाद, तो उसके बाद क्या आपका यह C आगया, C आगया तब यहां से आप क्या कोगे कि जो maximal आगया, इसका मतलब यह क्या आपका component है उसके बाद next आपके पास definition है, कि एक component of a subset e of a topological space x is a component of e with respect to relative topology यह हम प्रूब कर रहे हैं, यहां पर थोरम पर कि every known empty connected subset of a topological space is contained in a component अब यहां से क्या कह रहे हैं, कि आपके पास एक connected subset है, आपके topological space का और वो content किसके अंदर करेगा, एक component के अंदर contain करेगा, component के अंदर contain करेगा, तो हम यहां से लेके चलते हैं, कि ए आपके पास क्या है, non empty connected subset है connected subset of x है, पर c हम लेके चल रहे हैं, कि आपका c क्या है union है, सभी connected subsets of x का, union of all connected subset of x, कि x के जितने भी subset और वो connected है, उनका union आपके पास क्या आजएगा, c, ठीक है, अब इसका मतलब क्या है, कि c आपका connected subset है, a आपका connected subset of x था, तो c आपका किसमें, c आपका किसको containing करेगा, a को, a आपकी इसमें होगा, यह क्या है, union है, सभी sets का, ठीक है, अब हम c को दिखा क्या रहे हैं, कि c आपके पास क्या आजएगा, आपका maximal connected subset आजएगा, यानि c आपका क्या आजएगा, component आजएगा, component दिखा रहे हैं, यह फ्रू करना चाहते हैं, फ्रू डैट, तो इहां से हमने क्या ले लिया, let b, एक आपने और connected subset ले लिया, किसका, x का, और हम कह रहे हैं, कि c आपका subset होगा, इस वाले connected subset होगा, ठीक है, हो जहे गये, लेकिन, अब हम क्या कहा रहे है, इसका मतलब क्या है, कि आपके पास a, containing a था, a आपके किस में था, c में था, तो इसका मतलब क्या है, b आपके पास connected subset और किसको contain करेगा A को तो यानि A आपके किसमे होगा आपके B में भी होगा लेकिन आपने क्या लिया था C आपके पास UNION है All Connected Subsets of XK सभी सेट X के और जो किसको contain करें A को तो यानि C आपका क्या complete set है यूनियन है, सभी connected subsets का union, इसका मतलब क्या है, ये B आपका क्या सबसेट होना, जी ये C का, भी B आपके पास connected है, subset of X है, उसी union है, सभी connected सबसेट ओफ एक्स का जो आपके A को कंटेंड कर रहे हैं B भी आपके A को कंटेंड कर रहे हैं लेकिन यह उनली कनेक्टिड है तो इसका मतलब क्या है कि B आपका क्या हो गया है सबसेट हो गया आपके C का जो आप यह मानके चले थे यहां से और यहां से आपके पास C किसके एक जो मैक्सिमल आजएगा वही आपके पास क्या आजएगा आपका component of X जो containing A जो A को contain उसके बाद next है आपके पास की every component of topological space X is a closed subset of X कि जो component ए topological space X का वो आपके पास क्या close subset X का तो जैसे यहीं पे इसे आपने C क्या दिखाया आपके पास component of X तो C आपके पास क्या है connected है ठीक है C connected है C आपके पास क्या है subset होता है C closure का ठीक है C sorry C आपके पास क्या है connected है C connected है तो आपके पास क्या हो जैगा C closure भी क्या है connected तो C आपका क्या होता है subset होता है C closure का तो c closure का सबसेट हो गए तो इसका मतलब क्या है کہ c,- और आपके पास given कै देखो आपके पास starting में क्या दिया c component है लेके चलेओ component of y x मान के चलेओ तो c connected c component है इसका मतलब c आपके पास क्या है connected है connected of y c connected है तो c का closure भी क्या रहएगा connected of y 야 सबूजर की डेफीशन से हो जाएगा यह आपको पता है सी ऑपका यहां ची मतलब है सिसमय को जरे में के पास है 571 connected set of x तो x का maximal है इसका मतलर क्या c equal हो जएगा c closure के ठीक है c closure के equal हो जएगा तो यह सी कौन condition satisfy करता है कि अपने खुद के closure के ही equal है तो आपका c क्या हो जएगा यहां पे closed उसके बाद आपको given है कि if a and b कि आपके पास a और b are to disjoint component of x then a and b are separated disjoint component of x है तो आपके पास a और b क्या आजएगा आपके separated ठीक है तो यहां से हम लेके चल दें कि a और b आपके पास separated नहीं है separated नहीं है तो आपके पास conditions आजएगी separated नहीं आएगा तो a closure intersection में b आपके पास क्या रहेगा not equal to 5 and b आपके पास a intersection b closer यह भी आपके पास कह रहेगा notify या तो यह notify है या फिर यह notify है यह condition आने चाहिए यह आपके पास either or or कि आजएगी या तो either यह यह और फिर हम कह रहें क्या आपके पास given कह है since a और b आपके पास क्या given है closed है closed है तो a का closure किसकी equal आएगा a के equal और b का closure किसकी equal आएगा b के equal इसका मतलब क्या आगया a intersection b आपके पास क्या आगया not equal to 5 and a और b आपके पास क्या है connected set now a और b आपके पास क्या है connected connected set है and a intersection b आपके पास क्या आगया not equal to 5 तो a union b भी आपके पास क्या होगा connected सबसेट आपको पता है सबसेट A union B का respond Friday बी भी आपका क्या रएगा सबसेट A union इसका मतलब क्या है A union A subset A union B का B B का सबसेट A union B का A आपके पास क्या हो गया maximal हो गया ठीक है, A maximal हो गया, इसी तरीके से आपका B भी क्या हो गया, B भी maximal है यदि ये दोनों maximal हो गये, तो इसका मतलब क्या है, कि A किसके equal है A union B के, and B किसके equal है, A union B के, इसका मतलब यहां से आपके पास क्या गया A और B यही दोनों के आपके Equal है लेकिन यह तो Contradiction आप स्टार्टिंग में लेके चले हो कि दो Disjoint Subset लेके चले हो A और B आपके पास Forum में यह गेवन है Disjoint Component of X Disjoint Component अगर A भी Disjoint है यहाँ पर आपके क्या आ रहे? Equal आ रहे इसका मतलब क्या है? कि आप जो Component of a Topological Space Need not be open कि जरूरी नहीं है आपके पास जो Component of Topological Space वो क्या हो आपके पास open यहाँ पर इसने ले लिया क्या हो आपके पास Rational Numbers है ठीक है और किसके उसमें लिया है With the Induced Topology of Chrome Reals तो हम सो करें कि आपके पास जो क्या हो है Only Non Empty Connected Subset वो क्या हूँ? The Singleton Sets क्या हूँ के अंदर जो Connected Subset रहेंगे वो Only क्या रहेंगे? आपके Singleton Sets यजि Singleton Sets के अलावा क्या हूँ के अंदर कोई भी Sets आपने Subset लिए हैं क्या हूँ? वो आपके क्या हो जाएंगे? 9.os 10.os 12.os क्या हूं का जो contain कर रहा है यानि एक से ज़्यादा points क्या हूं कि एक से ज़्यादा points को contain कर रहा है यानि ए containing more than one point more than one point है तो इसका मतलब x y दो कम से कम दो point तो होंगे इसके अंदर x आपका less than y होगा y है तो आपको पता है दो rational number के 20 में कम से कम एक rational तो रहेगा वो आपने क्या ले लिया z इसका मतलब क्या है कि सी आपके पास minus infinity से z open and z से minus z से इधर के आजेगा आपका infinity ठीक है open intervals निकाले ये वाले ये वाले आपके क्या open है किसके अंदर इनने r के अंदर r के अंदर open है तो आपको पता है minus infinity से z का intersection e के साथ करूँ ठीक है and आपके z infinity के ये आप already कर सुके है जब आपने hereditary की property की थी तो ये आपके पास दोनों के आजेएंगे disjoint आजेएंगे disjoint ये बोथ open क्योंकि ये open है तो intersection के बाद क्याएगा open तो आप क्या कह रहे है disjoint open subsets ठीक है in e के अंदर तो e आपका क्या होगेगा minus infinity z intersection में e ठीक है union आपका infinity z से infinity intersection में e इसका मतलब क्या है कि 2 open sets का disjoint open sets का union आ रहे है e तो e आपका क्या है note connected यानि e आपके पास क्या गया है disconnected so every subset of r sorry every subset of q containing more than one point is disconnected यदि एक point single ten point contain कर रहे है तो connected और one से more than point connect करेगा तो आप कैसे हापे disconnected दिखा सकते हो उसके बाद आपकी इसमें last thorem है क्या कह रहे है so that in non empty connected subset of x which is both open and closed is a component of x कि आपके पास एक connected subset x होगा जो आपके पास क्या है open भी है और आपका क्या है closed भी है और वो आपके पास क्या होगा आपका component of x होगा यानि आप component of x को open and closed दिखा रहे हो तो यहां से हम क्या a non empty connected subset लेके चल रहे है non empty और connected connected subset of x है हम कहारे हैं यह आपके पास यह जो है ये आपके पास बोट है open and close यह इलिए दिखाना है आपको ठिक है तो आपके पास जितने भी connected subset of X आजेंगे वो content किसके अंदर करेंगे component के अंदर आपको पता है component आपका कहा रहेगा maximal connected subset of X तो maximal वाले है तो आपके जितने भी C आपके पास क्या है, component, component of X, A आपके पास connected है, C component है, यानि maximal connected subset of X, तो आपका A क्या होजेगा, subset होजेगा आपके C का, ठीक है, अब हम क्या कह रहे हैं, कि दिखा रहे हैं, we claimed that आपको क्या दिखाने हैं, यहापे भी so that, या we claimed that, कि आपका A किसकी equal है, C की equal, तो C आपका component है, A आपके पास क्या open and closed, तो component आपके पास क्या होजेगा, open and closed, ठीक है, तो आप यहाँ से आप क्या ले रहे हैं, कि सबसे पहले तो हम यह ले रहे हैं, कि A आपका note equal to C है, हम converse part लेकर चळ रहे हैं, कि A आप भी, माल लहाँ इफिक, कि A आपके पास A है, वो आपके पास क्या आएगा, not equal to 5, ठीक है, not equal to 5 आ रहे हैं, तो C, हम C intersection में X लिख सकते हो, ठीक है, C intersection X किया, तो C के साथ intersect कर रहे हैं, हम X को कैसे लिख सकते हो, A union X minus में E, ठीक है, यह C intersection में E, union C intersection में X minus में E, ठीक है, यह भी not equal to 5 है, यह भी आपके पास क्या, not equal to 5 है, ठीक है, तो हम यहाँ से क्या कर रहे हो, आपने C को equal ले लिया, A union B, A भी not equal to 5, B भी not equal to 5, फिर A intersection B closure, और B intersection A closure, not equal to 5 प्रू कर रहे हैं, ठीक है, तो आपके पास वहाँ से क्या होजेगी, separation, को C के लिए, ठीक है, अब आप क्या करोगी, यहाँ पर क्या लेके चलोगी, भाई है, C intersection A है, यह आपके पास, इसका closure लेके चलें, किसके साथ, दूसरा आपके पास क्या है, आपके पास C intersection X minus A, ठीक है, आपको पता है, C intersection A, ठीक है, आपके पास A क्या है, सबसेट है C का, तो इसके साथ C के इंटरसेक्शन करोगे, ये के साथ तो आपके पास क्या आएगा, A ठीक है, और A सबसेट किसका है आपके पास A क्या है, क्लोज है क्लोज है, तो यहां से आप क्या कहोगे, A आपके किस की equal है A closer के A closer की equal है तो ये स्वाले को आप कया कह सकते हूं C intersection A किस की equal A के तो इसका closer किसकी equal A closer की ठीक है आप यहां से क्या लिख सकते हूं कि यहां किसका subset है A closer का intersection अब वहinh tab S intersection X मैनस में A के साथ तो यहां से आपका क्या होगा यह X-A आजएगा क्योंकि यहां से A आपका क्या है X का intersection C का है तो यहां से X-A करोगे तो आपके पास क्या जएगा वो किसका subset बन जएगा आपके C का C आपका subset है X का तो C intersection X-A यह subset होजएगा X-A उसके बाद फिर हम क्या कह रहे हैं यहां पर A closure आपका A क्या close है तो यह A की equal है इसका intersection X-A क्या आपके पास इसी तरीके से second वाला पार्ट C intersection में A intersection C intersection X-A इसका closure यह continue होजएगा A ठीक है अब आपके इसको भी similarly जैसी करोगे तो आपके पास क्या होजए X-A आजएगा intersection में X-A और यह इसका closure क्यों ही यह आपके इसकी C intersection X-A किसमें contain कर रहा है X-A में तो इसका closure इसकी closure में contain करेगा A आपके पास A आपके पास क्या open है open है तो X-A आपके पास दोनों था बोथ open and close तो हम दोनों में close यहां पे close वाला क्या今日 में कर लिए यहां पे open वाला X में से open set हो गया तो आपके पास क्या बच गया close set तो X का मतलब क्या है कि X-A आपके पास क्या है close यह तो आपके पास इसके intersection क्या गय 5 तो इसका मतलब है कि C intersection A and C intersection X-A आपके पास क्या गय यह गया, यह separation औहला है, किसकी, огр 말y hold c की है, चाहिए चाहिए इसका मतलब क्या है, सी आपके पास क्या है, connected नहीं है, लेकिन आपके पास given क्या है, सी connected है, इसका मतलब क्या है, यह extension आगी, contradiction है, तो a किसकी加 उल L a, इसका मतलब एक सी component है, यह आपके पास क्या गया, open and closed, यहीं तक यह आपके हो,